ये क्वेश्चन SSC-CGL में पूछा गया है। पहले तो आप वीडियो को पॉज करके इस क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करिए, उसके बाद ही इसका सॉल्यूशन देखिए। ये क्वेश्चन Number System टॉपिक के रिमाइंडर फाइंड आउट करने वाले कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है। इसमें बोला जा रहा है कि इन चारों ऑप्शंस में से कौन सा ऐसा नंबर है जो 49 टू द पावर 15 माइनस 1 का डिवीजर है। डिवीजर कहने का मतलब इन चारों ऑप्शंस में से कौन सा ऐसा नंबर है जिससे अगर हम 49 टू द पावर 15 माइनस 1 को डिवाइड करें तो पूरा का पूरा डिवाइड हो जाए। पूरा का पूरा डिवाइड होने का क्या मतलब है, शेष जो है, रिमाइंडर जो है वो जीरो आ जाए। अगर रिमाइंडर जीरो आ गया, शेषफल जीरो आ गया, मतलब वो पूरा का पूरा डिवाइड हो गया। तो सबसे पहले ये देखते हैं कि 49 टू द पावर 15 माइनस 1 का क्या मतलब है। इसका मतलब है 49 इंटू फोर्टी नाइन इंटू फोर्टी नाइन, ऐसे ही करके कितने बार 49 को मल्टीप्लाई करेंगे, 15 टाइम्स। उसके बाद माइनस वन है तो माइनस वन लिख दिया। अब जब हम इसको डिवाइड करते हैं और रिमाइंडर के बारे में सोचते हैं तो रिमाइंडर फाइंड आउट करने का ये तरीका होता है कि इसको जब हम रिमाइंडर फाइंड आउट करने के लिए किसी नंबर से डिवाइड करते हैं तो हम क्या करेंगे, पहले इंडिविजुअल रिमाइंडर फाइंड आउट करेंगे। मतलब 49 को इस वाले नंबर से डिवाइड करके यहाँ पे रिमाइंडर लिख दिया, फिर इस वाले 49 को इस वाले नंबर से डिवाइड करके यहाँ पे रिमाइंडर लिख दिया, फिर इस वाले 49 को यहाँ वाले नंबर से डिवाइड करके यहाँ पे रिमाइंडर लिख दिया। ऐसे ही करके सबका इंडिविजुअल रिमाइंडर लिख देंगे। उसके बाद जो भी मैथमेटिकल ऑपरेशन है, यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है तो इन सबको मल्टीप्लाई कर देंगे, फिर यहाँ पे सब्ट्रैक्शन है तो इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे। मतलब इंडिविजुअल रिमाइंडर फाइंड आउट करने के बाद, हर एक टर्म का अलग अलग रिमाइंडर फाइंड आउट करने के बाद जो भी मैथमेटिकल ऑपरेशन है, जहाँ मल्टीप्लिकेशन है वहाँ मल्टीप्लिकेशन लिख देंगे, जहाँ सब्ट्रैक्शन है वहाँ सब्ट्रैक्शन लिख देंगे। तो जब आप 49 टू द पावर 15 माइनस 1 को 8 से डिवाइड करते हैं तो देखिए क्या होगा। इस 49 को जब आप 8 से डिवाइड करेंगे तो 8 सिक्स या 48, रिमाइंडर 1 हुआ, तो यहाँ पे रिमाइंडर 1। वैसे इस वाले 49 को भी जब 8 से डिवाइड किए तो रिमाइंडर 1, वैसे यहाँ भी रिमाइंडर 1, यहाँ भी 1, ऐसे करके 1 इंटू वन इंटू वन कितने बार 1 मल्टीप्लाई होगा, 15 बार 1 1 1 1 मल्टीप्लाई हो गया। उसके बाद यहाँ माइनस साइन है तो यहाँ आप भी माइनस लिखेंगे। और जब आप 1 को 8 से डिवाइड करते हैं तब क्या रिमाइंडर होगा, जब आप 1 को 8 से डिवाइड करेंगे, 8 इंटू ज़ीरो ज़ीरो वन ही हो जाएगा रिमाइंडर। तो यहाँ पे 1, कोई भी 1 को जैसे आपने 8 से डिवाइड किया तो 1 छोटा नंबर है 8 से, तो अगर अंश में न्यूमरेटर में छोटा नंबर है तो वही रिमाइंडर हो जाता है, इसीलिए 1 का 1 ही आ गया रिमाइंडर। अब आप देखिए 1 इंटू वन इंटू वन आप कितने बार मल्टीप्लाई कर रहे हैं, आप 15 बार, तो 1 को तो आप कितने भी बार मल्टीप्लाई कर दीजिए वो 1 ही रहेगा। उसके बाद यहाँ माइनस साइन है तो वो वाला माइनस, उसके बाद यहाँ रिमाइंडर 1 है तो 1, तो 1 माइनस 1 का क्या वैल्यू आ गया, 1 माइनस 1 का वैल्यू आ गया 0।
तो मतलब जब आपने 49 टू द पावर 15 माइनस वन को 8 से डिवाइड किया तो रिमाइंडर 0 आ गया। इसका मतलब 49 टू द पावर 15 माइनस वन जो है वो 8 से पूरा का पूरा डिविजिबल है। तो ये 8 ही जो है वो 49 टू द पावर 15 माइनस वन का डिवीजर है, भाजक है। तो आंसर इसका थर्ड ऑप्शन 8 आ गया। अब हमने 8 से ही क्यों चेक किया, क्योंकि डायरेक्टली दिख रहा था कि जब 8 से हम 49 को डिवाइड करेंगे तो 8 सिक्स जा 48 और 1 आ जाएगा रिमाइंडर। हर एक जगह 1 1 आएगा, 1 1 को कितने बार भी मल्टीप्लाई करेंगे तो 1 ही होगा। उसके बाद एक माइनस वन है तो 1 माइनस वन जीरो आ जाएगा रिमाइंडर। अगर समझने में थोड़ा सा भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।